पूरी इंडस्ट्री में मशूर हो चुके शारुखान हर किसी के दिल में बसते हैं इन देनों बॉलिवड इंडस्ट्री में भले ही उनकी गतिविदी थोड़ी कम हो गई है लेकिन उन्हें अपने फैंस को कैसे जोड़ कर रखना है कैसे कनेक्ट रखना है यह भला उनसे बहतर कौन जान सकता है हाला कि आज केंग खान का बर्थडे है और आज शा आक्टर के साथ रिशी कपूर और दिव्या भारती भी थे पतादे कि शारुखान जितना अपनी फिल्मों के लिए मशूर है उतना ही वह अपने बरताव के लिए भी लोगों और मीडिया के बीच में सुर्खियां बटूरते रहते हैं लेकिन कुश्वक पहले का वाक्या है जब अचानक से ही शारुखान का एक एडिटर पर पूरी तरह भड़क गए थे हैरानी वाली बात तो यह है कि अपने गुसे के चलते उन्हें सलाखों के पीछे भी पहुचना पड़ा था दिल्चस बात तो यह है कि इस पूरे मामले से शारुखान नहीं परदा उठाया थ द्रेसल नेटफ्लिक्स पर टेली कास्ट होने वाले अमारिकन होस्ट डेविड लेटरमेन के चाट शो में शारुखान ने इस मामले का जिक्र किया था इस दौरान उन्होंने ये बताया था कि एक बार इतना जादा गुसा मुझे आ गया था कि मैंने अपने आपा खो दिया था और इसके कारण मुझे जेल तक जाना पड़ गया था इस चाट शो में शारुखान ने अपने जिंदगी के बीते दिनों की भी कुछ हैरान करने वाली बातों का खुलासा किया था इस बात से हर कोई वाकिफ है कि शारुखान सिर्फ भारत में बलकि विदेशों में भी लोगों के दिलों पर राच करते हैं लेकिन अपने गलती के वज़ा से इस फेमस स्टार को जेल की कोठरी में जाना पड़ा था खेर इस मामले में आप कितना क्या कहेंगे आपको वह बताना आप इस कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखे अपनी राय और उन्हें बर्दे वि बहुते हिस्चर नेन ब्हुते हैं